रामनाथ कोविंद का जीवन परिचय। रामनाथ कोविंद का जन्म 1 अक्टूबर 1945 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के कानपुर जिला की तहसील डेरापुर के एक छोटे से गांव परौंख में हुआ था। इनके पिता का नाम स्वर्गीय मैकू लाल तथा माता का नाम स्वर्गीय कलावती है। इनकी पत्नी का नाम सविता कोविंद है। रामनाथ कोविंद ने पढ़ाई करते हुए बी कॉम और एलएलबी की डिग्री हासिल की। ये डिग्री इन्होंने कानपुर विश्वविद्यालय से हासिल की। कानपुर से लॉ की पढ़ाई पूरी करने के बाद ये दिल्ली गए। दिल्ली में इन्होंने आईएएस की परीक्षा निकालने की कोशिश की। शुरू में दो बार असफलता लगने के बाद भी इन्होंने हार नहीं मानी और तीसरी बार पुनः आईएएस एंट्रेंस की परीक्षा दी। इस बार ये सफल हुए। हालांकि इन्हें आईएएस पद नहीं मिला था। इन्होंने नौकरी नहीं की और नौकरी की जगह लॉ का अभ्यास करना ही सही समझा। कोविंद का संबंध कोरी जाति से है, जो उत्तर प्रदेश में पिछड़ी अनुसूचित जाति में आती है। वकालत की उपाधि लेने के पश्चात उन्होंने दिल्ली उच्च न्यायालय में वकालत प्रारंभ की। उन्नीस सौ तिरानवे तक दिल्ली उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय में अभ्यास किया। वह 1977 से उन्नीस सौ उन्यासी तक दिल्ली उच्च न्यायालय में केंद्र सरकार के वकील रहे। उन्होंने संघ लोक सेवा आयोग परीक्षा भी तीसरे प्रयास में ही पास कर ली थी। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में भारतीय जनता पार्टी में सम्मिलित हो गए। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में उत्तर प्रदेश राज्य से राज्यसभा के लिए निर्वाचित हुए। वर्ष 2000 में पुनः उत्तर प्रदेश राज्य से राज्यसभा के लिए निर्वाचित हुए। इस प्रकार कोविंद लगातार 12 वर्ष तक राज्यसभा के सदस्य रहे। वह भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता भी रहे। रामनाथ कोविंद एक भारतीय वकील और राजनीतिज्ञ हैं। वे 25 जुलाई 2017 से 25 जुलाई 2022 तक भारत के 14वें राष्ट्रपति रहे। वह 2015 से 2017 तक बिहार राज्य के राज्यपाल भी रहे और उन्नीस सौ चौरानवे से 2006 के बीच राज्यसभा के सदस्य रहे। वह भारतीय जनता पार्टी भाजपा के नेता थे। राजनीति में प्रवेश करने से पहले वह 16 वर्षों तक वकील थे। वह भाजपा दलित मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और अखिल भारतीय कोरी समाज के अध्यक्ष भी रहे। वर्ष 1986 में दलित वर्ग के कानूनी सहायता ब्यूरो के महामंत्री भी रहे।